पांच मार्च दोहजार चौबिस को सरकार ने अपने निजी नलकूप का एक संकल्प सिध्धी कारिक्रम का सुभारंब लक्नव के इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान में शुरू किया और उसमें उन्होंने एलान किया कि एक अपरैल 2023 से किसानों के जो बकाया निजी नलकूप कि जो बिल हैं हम उसको माप करेंगे हम इस वक्त मौजूद हैं स्रावस्ति जन्पत के गिलोला बिलाग गाउं घिलोली के पास एक फार्म हौश बना हुआ है जहां पर आज किसानों का बहुत बड़ा खुशाली का महौल बना हुआ है कई वरसों से किसान यूनियन के जिला अध्यच राम शरू बर्मा द्वारा किसानों के हित को लेकर हर जगे जगे धरने और हर जगे जगे पर किसानों की समस्याओं को लेकर लखनों और दिल्ली तक इनकी दौड़ हुई आज मैं किसानों को के साथ में रूबर्व हुए हैं कि जो 35 से 40 बर्स से किसान मांग कर रहा था कि किर्शी के योग ट्यूवल की बिजली माफ होनी चीए वो कल मानिये आजनाद जोगी जी ने एक किसान को बहुत बड़ा राहत दिया है उसके लिए मैं आजनाद जोगी जी को धन्वाद देना चाहता हूं पुरा विश्वास है कि सरकार माफ करेगी निजी नलकूपों का जो बिल है वो माफ करेगी कर अब सरकार को क्या संदेश देना चाहें गियंगे सरकार को यह 25 संदेश देना चाहेंगे कि किसानों के जो निजी नलकूप Peng जो मीटर लगे हुए हैं पहले से उन मीटर को भी हट वैजा है चुकि जब ने शुल्क हो गया सिचाहि तो मीटर को मतलब ही नहीं है त conventional कि यह हुआ है कि पहली अपरेल से लेकर अब तक 2023 का बिजली माफ और पुना और आगे बिल नहीं आएंगे आपका जो किसान का ट्यूवेल नलकूप का जो पानी है निकाल कर अपने खेतों में हम डालते हैं उसका बिल नहीं आएगा तरहे मैं आपको देना चाहूंगा कि इस च है मीडिया परभारी जो जन्पत्रवश्टी में काम कर रहे हैं इनके द्वारा हमारी बात को सरकार तक पहुंचाने के लिए बहुत-बहुत धन्यबाद और हमेशा हमारे संगठन में या जनपद में किसी भी कार को लेकर میडिया रजिज भाई हमारे हमेशा तत पर रहते हैं, तो बहुत बड़ा सरे आप रजिज भाई को मिलना चाहिए और हमारे संगठन के तरफ से भी आपके संस्ता और मीडिया परभारी कि अपने स्रावस्ती के किसानों के द्वारा मानिये मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ महराज जी को धेर सारी सुब कामनाएं और बधाई देना चाह रहा हूं दे रहा हूं जो एक कामनों किया है ये बहुत स्राहनिय पूर्ण कारी है भारतिय किसानी उनियन राजनेतिक है उसमें जो हमारे मेडिया चैनल भाई रही स्वाई हैं बढ़ चरकर हमेशा बराबर भागिदारी अपनी सुनचित करते रहे हैं हर जिले हर देश के अंदर सरकार की सारी योजनाएं शभी गरीब पात्रों तक पहुँच सके मैं चाहता हूं कि ऐसे ही वीडियो बना कर शभी समधाय के बीच में साजह करूँ हमारे इस वीडियो को जादा से जादा सेर करें लाइक करें कमेंट करें बेल आइकन बटन दबाना न भूलें जिससे आए दिन ऐसे ही वीडियो बना कर शमधाय के बीच उनकी समस्याएं हल की जा सकें